Harley toy store, London में अंबानी जी का ये टॉय स्टोर बहुत ही शानदार है। पिडिकली सर्कस जो कि लंदन का कनॉट प्लेस माना जाता है, वहाँ पर ये खूबसूरत छः मंजिला टॉय स्टोर है। टॉय स्टोर क्या है, पूरा का पूरा महल है। इसमें घुसकर आपको वो फैंटेसीज याद आ जाती हैं जो कभी आपने बचपन में सपने देखे थे। अगर आप बच्चों के साथ यहाँ पर आते हैं तो आपके बच्चों को तो जैसे स्वर्ग मिल जाएगा और कोई भी बच्चा यहाँ से खाली हाथ नहीं आएगा। रुपए की चीज़ मैं मानती हूँ यहाँ पर सौ रुपये की मिलती है, लेकिन आपको वो सब मिलता है जो कि आपको कहीं और नहीं मिलेगा। छोटे बच्चे से लेकर बड़े बच्चे तक की ज़रूरत के सारे खिलौने इस बड़े से टॉय स्टोर में मिलते हैं। यहाँ पर एस्केलेटर लगे हैं, लिफ्ट्स लगी हैं, ताकि आपको आने जाने में, ऊपर नीचे चढ़ने उतरने में ज़रा से भी परेशानी न हो। हर फ्लोर अपने आप में एक पूरी की पूरी खिलौने की दुनिया है। अगर आप थक जाते हैं तो यहाँ पर एक रेस्टोरेंट भी बना हुआ है, ताकि आपको भूख लगे तो आप यहाँ पर कुछ खा भी सकें। इसके साथ ही यहाँ पर वॉशरूम की भी सुविधा है, तो आप दो तीन चार घंटे जितनी भी देर यहाँ पर रहेंगे, आपके बच्चे जितने भी खिलौने खरीदेंगे, आपको परेशानी नहीं होगी। ये देखिए, यहाँ पर आपको लंदन के मशहूर लेटर बॉक्स भी मिल जाएंगे और बकिंघम पैलेस के गश्त लगाते पहरेदार भी। आप बचपन में जिन खिलौनों से खेले थे वो गुड़िया भी आपको यहाँ पर मिल जाएगी और जो 2050 के जो आने वाले समय के खिलौने हैं वो भी आपको मिल जाएंगे। मुझे ऐसी मैग्नेट वाला खिलौना भी मिला जो कि जादू की जादूगरी ज़्यादा लग रहा था, खिलौना कम। ऐसी गाड़ियाँ दिखी जो कि छत पर और दीवार पर चलती हैं और वज़न में इतनी हल्की कि जैसे आप फूंक से उड़ा दें। बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही मॉडर्न मुझे यहाँ पर खिलौने मिले। टेडी बियर मिले, लेकिन टेडी बियर भी यहाँ पर सामने आपके बनाकर भर कर बेचे जा रहे हैं। मशीनें लगी हुई हैं जिनमें लड़कियाँ टेडी बियर को फिल कर रही हैं। आपकी पसंद का टेडी बियर लिया जाता है, उसे आपके सामने फिल किया जाता है और आपको बेचा जाता है। नई नए तरीकों से बेचने की प्रक्रिया को अपनाया जा रहा है। आप अंबानी जी को तो जानते ही हैं। अगर सेल्समैनशिप में किसी का नाम पहले नंबर पर आता है तो वो हमारे जियो अंबानी हैं। और अंबानी जी का ये हार्ले टॉय स्टोर वाकई में कमाल का है। उन्होंने इसे दो साल पहले ही ख़रीदा है। ये लंदन का सबसे पुराना टॉय स्टोर था, सबसे पुराना तो मतलब सबसे पुराना, और उसे अब हमारे इंडियन अंबानी जी ने ख़रीद लिया है और इसकी तो कायाकल्प ही हो गई है।
लंदन के मेन स्ट्रीट पिडिकली सर्कस पर ये टॉय स्टोर बच्चों को अपनी ओर ऐसे खींचता है जैसे चुंबक खींचती है। और जिन पेरेंट्स की इतनी हैसियत होती है कि अपने बच्चों को यहाँ पर ले जाएं और बच्चे यहाँ पर आने में अपनी शान समझते हैं, स्कूल जाकर अपने दोस्तों को बताते हैं कि कल मैं गया था Harley toy store और वहाँ से मैं टॉयज़ ख़रीद कर लाया हूँ। एक बहुत ही बड़ा सेलिब्रिटी स्टेटस सा आ जाता है उन बच्चों में। और आए भी क्यों ना, ये टॉय स्टोर है ही शान की जगह, एक ऐसी जगह जहाँ पर आप चले गए तो समझ लीजिए आपने किला फतेह कर लिया अगर आप बच्चे हैं तो। और पेरेंट्स को पटा लिया कि आज हमें Harley toy store ले जाना है। वजह चाहे कोई भी हो, हमारा बर्थडे, आपका बर्थडे, कोई नया ओकेज़न, कुछ भी, लेकिन पेरेंट्स को तैयार कर ही लीजिए Harley toy store ले जाने के लिए। और हाँ, पेरेंट्स पहले ही आपको पटा लेंगे कि इससे ज़्यादा खर्चा नहीं करने वाला। घूमना चाहे आप दो घंटे या तीन घंटे, देखना सब कुछ, लेकिन लाएंगे तो इतने ही सामान लाएंगे, क्योंकि हर किसी की पॉकेट इतना अलाउ ही नहीं करेगी। ये टॉय स्टोर बहुत महंगा है, शानदार है, रॉयल है। यहाँ पर जाकर आपका एक बहुत बड़ा सपना तो पूरा हो ही जाता है। अगर आप बच्चों के साथ जाते हैं तो भी बचपन की फैंटेसीज़ को ज़रूर पूरी कीजिए। वो तमन्ना, वो हसरत कि एक ऐसा टॉय स्टोर होता जहाँ पर चॉकलेट की दीवारें होती और बिस्किट के दरवाज़े होते, हम जाते और जो मर्जी चीज़ें दिखते, जो मर्जी खरीदते, परियों की दुनिया होती, वहाँ पर राक्षस भी होते और परियाँ भी होती और परियों को बचा लेते राक्षस से किसी भी तरह, कैसे भी जतन करके। वो जो सपने देखते थे ना, वो सारे यहाँ पर पूरे होने वाले हैं। सच कह रही हूँ, यहाँ पर आकर सच में मुझे ऐसा ही लगा। बहुत खूबसूरत एहसास आपके साथ शेयर कर रही हूँ। मेरी आंखों से जो आप देख रहे हैं, आपको पता ही लग रहा होगा मैं एक एक चीज़ को मुड़ मुड़ कर देख रही हूँ, बार बार देख रही हूँ। हर बार देखने पर नई सी लगती है। ये एक इस तरह की मिट्टी है जिसे आप हाथ में लेते हैं तो भर भरा कर ऐसे गिर जाती है जैसे कि रेत हो। बहुत ही सॉफ्ट, हाथ लगाने में मज़ा आ जाता है। लंदन का जो हैरोड्स है ना, जो रॉयल मॉल है, जो सबसे महंगा मॉल है दुनिया में, वहाँ पर भी मुझे ये रेत वाली मिट्टी नज़र आई थी। इसके पैकेट्स बिक रहे हैं। तो यानी कि आप नमक से लेकर रेत तक कुछ भी बेच सकते हैं। बेचना आना चाहिए, ये हमें हमारे इंडस्ट्रियलिस्ट ने समझाया है। सेल्समैनशिप किसे कहते हैं। चाबी वाली गुड़िया, निप्पल लगाकर चुप हो जाने वाली गुड़िया से लेकर शेर, हाथी, चीते और सभी कुछ कैसे बेचा जाता है, ये हमें सिखाया। यहाँ सेल्समैनशिप करने का भी अनोखा ही तरीका है। दो तीन खूबसूरत छोटी अंग्रेज लड़कियाँ बच्चों के गानों पर dance करती रहती हैं, बच्चों को अपनी ओर आकर्षित करती रहती हैं और बच्चे भी उनके साथ dance करते करते कब स्टोर में घुस जाते हैं, कब शॉपिंग कर लेते हैं, पता भी नहीं लगता। अंदर भी जो सेल्समैन हैं, वो भी बच्चों को खिलौने बेचते हैं तो इस तरह बेचते हैं जैसे कि चॉकलेट बेच रहे हों। बच्चों को फुसलाते हैं, उन्हें खिलौनों के सभी एस्पेक्ट समझाते हैं, उन्हें बताते हैं कि ये चीज़ क्या करती है, क्या कर सकती है, उसमें क्या नया है, ये आपके हाथ में कैसे लगेगी और कितनी खूबसूरत चीज़ है, क्यों ना इसे ख़रीदा जाए। और बच्चे अपने पेरेंट्स की तरफ देखते हैं और पेरेंट्स से हिला देते हैं। बच्चों की खुशी में ही उनकी खुशी। आजकल एक दो बच्चे तो होते ही हैं और उनके पास भी कितना ही समय मिलता है पढ़ाई से। अगर साल में एक आध बार बच्चों को ऐसे टॉय स्टोर में ले जाकर उनकी हसरत पूरी करा दी जाए, उन्हें उनके मन का कुछ दिला दिया जाए, बेशक से बहुत महँगा ही, तो क्या फ़र्क पड़ता है। बच्चे को ज़िंदगी भर याद रहेगा कि उसके पेरेंट्स उसे Harley toy store में ले गए थे और उसकी पसंद के टॉयज़ दिलवाए थे। वो इस बात को कभी नहीं भूलेगा, हमेशा याद रखेगा और बड़ा होने पर भी अपने पेरेंट्स को बहुत प्यार करेगा। यही सोच, यही मेंटेलिटी और यही चीज़ को ये टॉय स्टोर वाले भुनाते हैं, कैश करते हैं, पैसा कमाते हैं, मुनाफा कमाते हैं और इनका मुनाफा बनता भी है क्योंकि ये हमारे सेंटिमेंट्स के साथ खेलते हैं, हमारी यादों को पुरज़ोर मजबूत करते हैं, हमारे बच्चों के साथ हमारे रिश्ते को जोड़ते हैं, मजबूत करते हैं, हमारे बच्चों के मुंह पर स्माइल लाते हैं। एक प्यारी सी बच्चे की स्माइल देखने के लिए माँ बाप अपनी दुनिया लुटा सकते हैं, तो पैसा तो कौन सी ही बड़ी चीज़ है। आइए पैसा लुटाइए। Harley toy store आपका स्वागत करता है। नहीं नहीं, ये तो मजाक था। पते की बात ये है कि ये वाकई में बहुत ही शानदार स्टोर है। दूसरे टॉय स्टोर्स को भी यहाँ से प्रेरणा लेनी चाहिए। और टॉय स्टोर ही क्यों, किसी भी सेल्समैन को यहाँ से इंस्पिरेशन मिलती है कि उसे अपना सामान कैसे बेचना चाहिए, ग्राहक को कैसे इन्फ्लुएंस किया जाता है, किस तरह चीज़ें बेची जाती हैं। सबसे पहले तो अपनी चीज़ों में वो क्वालिटी लेकर आनी चाहिए, तभी तो ग्राहक खरीदेगा। दूसरी बात, उसे तरीके से बेचना आना चाहिए। ये ऐसे टॉय स्टोर पे जाकर पता चलता है। अंबानी जी ऐसे ही तो अंबानी जी नहीं बने।
और आपको ये Harley toy स्टोर कैसा लगा? बहुत अच्छा लगा होगा। कमेंट ज़रूर कीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा। औरों को भी तो पता लगना चाहिए कि लंदन में एक ऐसा टॉय स्टोर है जिसे हमारे अंबानी जी चलाते हैं। चलाते नहीं, दौड़ाते हैं। video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि जो लोग लंदन में रह रहे हैं और उन्होंने अब तक टॉय स्टोर नहीं देखा तो ज़रूर Harley toy स्टोर में जाएं, इसे देखें और अपने बच्चों को खिलौने दिलवाएं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको दीन दुनिया के बारे में बहुत अच्छी अच्छी जानकारी मैं देती रहूं और दिखाती रहूं आपके सपनों की दुनिया अपनी ही आंखों से। बहुत जल्द मिलती हूँ एक नए ब्लॉग में, नई चीज़ों के साथ, नई दुनिया के साथ। Bye bye, tata.